हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका यूटीब चैनल दा सीक्रेट आफ इन्वेस्टिंग इस वीडियो में हम लोग डिसकस करने वाले हैं मिंडर इंडस्टी के स्टॉक के जो फाइनिसियल रिजल्ट है कौटर फॉर की पारे में उसके बारे में उससे पहले आप देखिए आ आप लोग आ चुके हैं consolidated financial result की उपर और जितने भी यहां पर नंबर्स हैं करोड में आप लोगों को mention होते हुए नजर आ रहे हैं तो कोई भी change करने की जरूरत नहीं है सबसे पहले income देखें तो आप लोग देखिए यहां पर जो income है last year same quarter की है वो 2240-50 करोड के आसपास income होते हुए नजर आ रही है तो यहां पर कुछ जादा बड़ा जंप आप लोगों को income में देखने को नहीं मिलेगा नहीं year on year basis पे नहीं quarter on quarter basis पे उसके बाद अगर आप लोग यहां पर देखें expenses वाला sector तो उसमें भी आप लोग देखिए cost of raw material जो सबसे जादा होती है उस 2060 क्रोड के आसपास expense आपको देखने हों मिला था अगर लास्ट quarter की बात करें तो आप लोग देखने हों मिल लई है जिसके चलते यहां पर हम लोगों को पता है directly जो impact है वह आप लोगों को profit में आता हुए नजर आ रहा है यहां पर last year की अगर हम लोग बात करें तो 163 क्रो में 118 क्रोड का profit और इस बार आप लोग देखें 156 क्रोड का profit quarter on quarter basis में तो आप लोगों ग्रोड देखने हो मिलेगे लेकिन year on year basis पर यहां पर काफी ज़्यादा ग्यावार देखने हो मिल लगे है revenue बढ़ने के बाद भी यहां पर profit में कमी due to expenses क्योंकि यहां पर expense ज्यादा ह हो गया है cost of material cost जो raw material है काफी ज्यादा मेंगा आप लोगों को देखने मिल ला है जिसके चलती यहां पर profit में वो काफी ज्यादा decline आ रहा है और यहां पर उसी का impact आपको आज की दिन इसे stock में देखने मिला है stock का 52 वी खाए एक बादेखने को आप लोग देख सकते हैं लग 30-40% 30-41% के आसपास आप लोगों को यहां पर downfall is a stock में देखने मिल चुकी है तो मतलब कि जो गजब की तीज़ी पिछले एक साल में दिखाई इस stock में वो अब आपको यहां पर profit booking देखने को मिल लगी है अब इन levels पर दोस्तों आप लोग एक चीज़ नोटिस करिए कि यह 800 के level पे stock ने काफी दिनों तक trade करके दिखाया था आप लोग देख सकते हैं यह जो sector है यहां पे आप लोगों काफी दिनों तक यह stock trade करता हो नज़र आ रहा था तो यह काफी stock support zone की तरफ से आप लोगों देखने मिलेगा और अभी भी आप लोग देखिए यह जो stock है यहां आप एक अच्छा कासा base बनाता हो नज़र आ रहा है अगर market में weakness थोड़ी बहुत भी समलती है तो यहां सी यह stock कापी अच्छा कासा bounce back करता हो नज़र आ सकता है तो अगर यह stock थोड़ा बहुत और गिरता है साड़े साथ साव 800 के level पे आता है तो definitely काफी अच्छी buying opportunity होगी आप लोगों के लिए और आप लोग बेफिक्र होगे इस stock में entry कर सकते हैं I hope मैंने आपके सारे डाउट क्लिक करनी की कोसिस किया है मिद्ना इंडर्श्टी से related वीडियो चे लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर सकते है चैनल पर फस्टाइम होगे तो प्लीज चैनल स सब्सक्राइब कर लीजिए मिलते हैं आपको नेक्स वीडियों तब तक लिए बाइबाइब